Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे false labour and true labour के बारे में। OBG का टॉपिक रहेगा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है false labour and true labour. और कई बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है डिफरेंस के रिलेटेड, यानी कि आपको डिफरेंस बताना है false labour and true labour में, और शॉर्ट नोट में काफ़ी बार ये पूछा जाता है। तो इसमें अगर आपसे डिफरेंसेस पूछा जाए तो इस तरह से आप इसमें डिफरेंसेस बता सकते हैं। एक साइड आप False Labor और एक साइड True Labor का बना करके चार्ट, और आप इसे डिफरेंस में एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आज हम जानेंगे false labour and true labour के बारे में। और नॉर्मल लेबर जब आप क्वेश्चन रीड करते हैं तो उसमें ये पॉइंट ऐड होता है false labour and true labour का। तो फर्स्ट पॉइंट है False Labor में contraction are irregular unvarying in frequency and duration, यानी कि जब लेबर पेन स्टार्ट होता है तब False Labor और True Labor पेन में डिफरेंस देख, देखने के लिए हम कॉन्ट्रैक्शन की जांच करते हैं। यानी कि जब लेबर में होगी फीमेल तो कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाते हैं। तो अब False Labor में क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन आर इरेगुलर, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं वो एक रेगुलर रिदम में नहीं होंगे और उनकी कॉन्ट्रैक्शन की जो फ्रीक्वेंसी और जो ड्यूरेशन है वो भी रेगुलर नहीं होगी। और True Labor में क्या होगा, contraction come at the regular interval and will begin to build up over time, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन जो है वो रेगुलर इंटरवल में होंगे, यानी कि जो True Labor के जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं उसी तरह तरह से कॉन्ट्रैक्शन जो है वो रेगुलर इंटरवल पर होंगे और ये इसकी इंटेंसिटी जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। तो True Labor में क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्शन रेगुलर होंगे और False Labor में कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर होंगे। नेक्स्ट है पॉइंट हमारा, सेकंड पॉइंट है contraction may be responsive to change in activity and position, यानी कि False Labor में क्या होंगे, जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं उसकी चेंजिंग या पोजीशन, यानी कि जो पोजीशन है वो चेंज होती रहेगी, एक्टिविटी भी चेंज होगी और पोजीशन भी चेंज होगी। यानी कि कॉन्ट्रैक्शन जो हो रहे हैं False Labor में वो या तो आपके एब्डोमेन एरिया में होंगे फीमेल के या फिर लोअर एब्डोमेन में, यानी कि वो पोजीशन जो है बार बार चेंज होती रहेगी। लेकिन True Labor में क्या होगा, contraction will continue despite change in the activity and position, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन जो है, जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं उनमें किसी भी तरह का चेंज नहीं होगा, लोअर एब्डोमेन में कॉन्ट्रैक्शन रहेगी, ठीक है। तो यानी कि जो False Labor में उसमें चेंजेस होंगे, कॉन्ट्रैक्शन में क्या होंगे, चेंजेस होंगे, और True Labor में किसी भी तरह के चेंजेस नहीं होंगे, वो एक ही अगर एरिया में है, एक ही पोजीशन में है तो वो वहीं पर रहते हैं। थर्ड पॉइंट है felt in the abdomen around और अबव द नेवल, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन होंगे वो कहाँ पर होंगे, False Labor में कॉन्ट्रैक्शन एब्डोमेन एरिया में रहेंगे या फिर नेवल का जो एरिया है, ठीक है, एब्डोमेन या फिर नेवल एरिया में रहेगा। और अगर True Labor है तो लोअर बैक, ठीक है, लोअर बैक एरिया में लेबर पेन जो है वो रहेंगे। तो यहाँ पर False Labor में कहाँ रहेगा, एब्डोमेन एरिया या फिर नेवल एरिया के आसपास, यानी कि एब्डोमिनल एरिया और नेवल एरिया के पास रहेगा। और True Labor में लोअर बैक रहेगा और radiant to the abdomen area में ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट है हमारा, can reduce some vaginal discharge, sorry can produce some vaginal discharge brownish in colour and and instead of blood tinged, यानी कि वजाइनल डिस्चार्ज होगा, ये डिस्चार्ज ब्राउनिश कलर में हो सकता है। और True Labor में कैसा होगा, म्यूकस जैसा डिस्चार्ज होगा और ये कैसा होगा, स्मॉल अमाउंट में होगा और स्मॉल अमाउंट में ब्लड भी हो सकता है, ठीक है। True Labor में कैसा डिस्चार्ज हो रहा है, ब्लड हो सकता है, म्यूकसी ब्लड होगा, यानी कि म्यूकस जैसा थिक्की जो है वो ब्लड होगा। और False Labor में वजाइनल डिस्चार्ज कैसा होगा, ब्राउनिश कलर में रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है water will not break. False Labor में क्या होगा, वाटर जो है वो कभी भी ब्रेक नहीं होगा। वाटर मतलब जो वाटर बैग होता है जिसमें फीटस ग्रो करता है उसे हम वाटर बैग बोलते हैं, वो ब्रेक नहीं होगा। लेकिन जो True Labor है उसमें क्या होगा, water, waters may be break, break and amniotic fluid has no odour, ठीक है। अगर वाटर, True Labor में क्या होगा, अगर वाटर बैग ब्रेक होता है तो वहाँ से एमनोटिक फ्लूइड की जो है वो स्क्रीट हो सकता है और इसका कोई भी ऑर्डर यानी कि किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं होती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है पॉइंट नंबर सिक्स है डिस्कम्फर्ट रिमेन द सेम, यानी कि False Labor में क्या रहेगा, अगर फीमेल जो है डिस्कम्फर्ट में है, पेन है, वो वैसे का वैसे ही रहेगा, यानी कि वो इंक्रीज़ नहीं होगा या फिर डिक्रीज़ नहीं होगा। अगर वो आ, कोई मेडिसिन ले रही हैं, जैसे कि पेन हो रहा है, अगर वो मेडिसिन ले रही है तो आ, जो पेन है वो कम हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर वो True Labor में है, अगर उसके कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं तो वो उसका जो कॉन्ट्रैक्शन है वो बढ़ता चला जाएगा, उसका डिस्कम्फर्ट जो है वो बढ़ता चला जाएगा, ठीक है, इंक्रीज़ होगा, यानी कि डिस्कम्फर्ट क्या होगा, True Labor में इंक्रीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है पॉइंट नंबर सेवन है no change to the cervix, ठीक है, यानी कि जो False Labor होगा उसमें किसी भी तरह के सर्विक्स में कोई भी चेंजेस नहीं होंगी, यानी कि सर्विक्स में किसी भी तरह की डायलेशन नहीं होगी, कोई सॉफ्टनेस नहीं होगी, नॉर्मल सर्विक्स रहेगा। लेकिन True Labor में क्या होगा, सर्विक्स में चेंजेस आनी शुरू हो जाती हैं। क्या क्या होगा सर्विक्स में, सॉफ्टनेस हो जाएगी, ठीक है, शॉर्टन हो जाएगा एंड डायलेट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चेंजेस होनी शुरू हो जाएँगी True Labor में। नेक्स्ट पॉइंट आता है Contraction eventually stopped by the relaxation interval, यानी कि False Labor में क्या होंगे, जो कॉन्ट्रैक्शन है वो इवेंचुअली स्टॉप भी हो जाते हैं या फिर कुछ मेडिकेशन लेने के बाद जो वो कम हो जाते हैं। लेकिन True Labor में क्या होगा, contraction not stop by the controlling the breathing and sedation, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन है वो बिल्कुल भी स्टॉप नहीं होंगे। कॉन्ट्रैक्शन का जो सीक्वेंस है, जो ड्यूरेशन है, वो भी बढ़ता चला जाता है और वो ब्रीदिंग पैटर्न से या फिर किसी भी मेडिसिन से, सेडिएशन यानी कि किसी भी मेडिसिन से वो भी रिलैक्स नहीं होंगे। नेक्स्ट पॉइंट आता है no significant change in the fetal position, यानी कि False Labor में क्या होगा, फीटल पोजीशन चेंज नहीं होती है, फीटल का किसी भी तरह का कोई मूवमेंट नहीं होता है, यानी कि जहाँ पर फीटल की पोजीशन है वो, अ, फीटल जो है वहीं पर रहेगा। लेकिन True Labor में क्या होगा, fetus continue descending into the pelvis, यानी कि True Labor में क्या होगा, अ, जो सर्विक्स है उसमें डायलेशन हो रही है और फीटल की मूवमेंट भी चेंज होती है, फीटल जो है वो पेल्विस की तरफ मूव करना शुरू कर देता है। ठीक है, तो आपने यहाँ पर पॉइंट याद रखना है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये फीटल में किसी भी तरह की कोई भी चेंजेस नहीं होती हैं और True Labor में फीटस जो है वो कंटिन्यू डिसेंडेंट पोजीशन में आ जाता है, कहाँ की तरफ, पेल्विस की तरफ। नेक्स्ट टेंथ पॉइंट है, टेंथ पॉइंट है walking decrease the pain. False Labor में क्या होगा, जब फीमेल वॉक करती है तो पेन जो है वो कम होना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर False Labor है, सॉरी True Labor है, तो True Labor में क्या होगा, अगर फीमेल वॉक कर रही है और लेबर पेन शुरू हो गए हैं और True Labor है तो पेन जो है वो इंक्रीज होता जाएगा। ठीक है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन बढ़ रही है, सर्विक्स की डायलेशन चल रही है, तो पेन जो है अगर वो वॉक कर रही है, चल रही है, तो वो पेन जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ये पॉइंट्स हैं हमारे True Labor and False Labor के। तो अगर आपसे डिफरेंसेस पूछे जाते हैं तो आप डिफरेंस लिख सकते हैं, अगर सिर्फ आपसे True Labor पूछा जाता है तो आप सिर्फ True Labor भी लिख सकते हैं। तो इन पॉइंट को सभी एक एक पॉइंट को आप एक्सप्लेन भी कर सकते हैं डिटेल में। ठीक है, वॉकिंग से कैसे होगा और फीटल चेंजेस में कैसे होगा। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि फीटल पोजीशन कैसे चेंज नहीं होती है और True Labor में कैसे चेंज हो रही है क्योंकि सर्विक्स डायलेट हो रहा है। तो सारी चीज़ें आप एक एक पॉइंट नंबर के हिसाब से आप अपना, अ, क्वेश्चन जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपसे शॉर्ट नोट पूछा गया है तो पॉइंट्स में लिखिए, अगर आपसे फिफ्टीन टू, अ, टेन मार्क्स में पूछा गया है तो इन्हीं पॉइंट्स को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.